तो वेरी फाइनली बाबा हमको ज़रा ये बताइए कि इन द शॉर्ट टर्म जब तक ये लीगल प्रोसेस चल रहा है तब तक आ, आपके क्या प्लान्स हैं अपना कंटेंट क्रिएट करने के?
राइट।
नंबर वन पहले ये हमें बताइए। दूसरी बात हमें ये बताइए कि आपको अगर आपके चाहने वाले आपके सपोर्टर्स सपोर्ट करना चाहते हैं या या आपकी लीगल बैटल में या फिर आपके कंटेंट को डेवलप करने में तो कैसे किया जा सकता है?
जी। जी। जी, सेकंड क्वेश्चन का पहले आंसर करता हूँ।
हम्म।
और ये सभी लोगों का, आप लोगों ने भी समझाया था, सभी लोगों ने समझाया था कि एटलीस्ट एटलीस्ट कुछ फाइनेंशियल एड तो आपको लेनी चाहिए। और मैं इतना नालायक था कि मैंने कभी ली थी, अपना पैट्रियन अकाउंट तक नहीं बनाया था मैंने अपने चैनल पर। और जब मैंने तीसरा चैनल बनाया तब मैंने सोचा कि ठीक है अब इस विषय में कुछ सोचते हैं, तो उन्हें भी शायद ये पता लग गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से यूट्यूब को <laughs> तो उन्होंने कहा तो इसका ये एवेन्यू भी हम ले लेते हैं।
हाँ। <laughs> हाँ।
लेकिन फाइनली आप लोगों के आ, कहने पर I have started taking the donations, अनुदान मैंने शुरू किया है।
हम्म।
वो आप अपने दर्शकों को बताएंगे कि किस प्रकार से वो कर सकते हैं और वो डिटेल्स आप प्रोवाइड कर देंगे कहाँ उनको मिलती हैं।
हम्म।
लेकिन उसका कारण भी मैं बता देता हूँ कि it is not for my financial security और anything else, but it is for the legal battle that we are going to take up. हम समझते हैं कि यूट्यूब की शक्ति क्या है, गूगल की शक्ति क्या है, और हमें उसके लिए, क्योंकि ये this is about freedom of expression, this is about dignity, this is about feeling free to express yourself.
hmm.
तो ये वो वो लड़ाई है, ये केवल बाबा की लड़ाई नहीं है, केवल बाबा के चैनल की लड़ाई नहीं है।
बिल्कुल।
अगर बाबा का चैनल अब यूट्यूब वापस दे भी देता है तो भी ये रुकने वाली तो नहीं है। तो उस चीज़ के लिए जो फाइनेंशियल सपोर्ट हमें चाहिए वो हमने मांगी है, सभी लोगों से मिल भी रही है, आप लोगों के माध्यम से वो लोगों तक बात पहुंच भी रही है, क्योंकि बाबा तो जीरो पर आ गए अभी, लेकिन <laughs> आप लोगों के माध्यम से वो मिल रही है।
हम्म। <laughs> अरे रहने कैसे देंगे जीरो पर भाई?
<laughs> नहीं, जीरो पर रह ही नहीं सकते, और इसीलिए वो चीज़ मुझे मिल रही है लोगों की ओर से, और आप लोग भी करना चाहते हो।
हाँ।
और मैं हर जगह जो कह रहा हूँ, मैं यहाँ भी कहूँगा कि अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप प्लीज़ कंट्रीब्यूट मत कीजिए, आप अच्छे से पढ़िए, अच्छे से आप कुछ पोजीशन पर पहुंचिए। बहुत कई बार इमोशनल सिचुएशन भी होती है। आज मुझे एक एसएमएस आया जो जो डोनेशन के साथ ही, अनुदान के साथ जो कमेंट कर देते हैं, तो किसी ने शायद कुछ पचास रुपए भेजे और उसने कहा कि बाबा अभी तो इतना ही कर सकता हूँ, जिस दिन कुछ बन जाऊंगा उस दिन जरूर करूंगा।
तो वो बहुत ही बहुत भावुक कर देने वाली चीजें हैं।
हम्म।
लोगों का इतना प्यार, इतना सम्मान, इतना विश्वास, उनको लगता है कि ये व्यक्ति हमारी लड़ाई लड़ेगा, और अगर लड़ेंगे तो फिर खुलकर लड़ेंगे ना। ऐसा नहीं हम सुनते हैं कि भाई उनकी तरफ से किसी भी किसी भी अगर हम लेफ्ट की बात करें कि उनकी तरफ से बैटरी ऑफ लॉयर्स खड़ी हो जाती है, चाहे वो अजमल कसाब हो, चाहे वो याकूब मेमन के लिए आधी रात को सुप्रीम कोर्ट खुलाना हो, तो हम भी बैटरी ऑफ लॉयर्स खड़ी कर सकते हैं ना।
बिल्कुल। हम्म। <laughs> हम्म।
और हम ऐसा नहीं कहेंगे कि हमारे लिए कोई फ्री में लड़ दे।
हाँ।
हम चाहेंगे, क्योंकि हिंदू समाज, हमारा समाज, हमारा राष्ट्रवादी लोगों का जो समूह है, वो इतना भी गया गुजरा नहीं है कि वो कुछ ना कर सके। और वो उससे पता लगता है कि जिस प्रकार का सहयोग मुझे मिल रहा है, आर्थिक सहयोग, तो वो हम उस चीज को पूरी शक्ति के साथ करेंगे। जब लड़ाई में उतरेंगे तो पूरी तैयारी के साथ उतरेंगे और पूरे अस्त्रों के साथ उतरेंगे।
हम्म।
अब वापस आते हैं पहले प्रश्न पर।
बिल्कुल।
तो पहले प्रश्न का जी
एक, एक पहले प्रश्न का जवाब देने के पहले मैं एक छोटी सी चीज भी बोलना चाहता हूं कि देखिए, इररिस्पेक्टिव, baba ये बोलेंगे नहीं क्योंकि baba थोड़े हम्बल है, मैं बोल देता हूं कि इररिस्पेक्टिव ऑफ वेदर और नॉट ये लीगल बैटल के लिए इनको आप सपोर्ट कर रहे हैं या फंड कर रहे हैं, मैं तो ये कहता हूं कि जितने भी कंटेंट क्रिएटर्स हैं नॉन लेफ्ट के, आप चाह, सारी ऑडियंस चाहती है कि हमारी आवाज और बुलंद हो, सारी आवाज चाहती है कि हमारे, हमारे चैनल्स बड़े हों और जो लेफ्टिस्ट चैनल हैं या फिर लेफ्टिस्ट प्रोपेगेंडा आउटलेट्स हैं उनको you know टक्कर दे सके प्रॉपरली।
जी जी।
अगर आप चाहते हैं कि हम इनको टक्कर दे सके तो हमको ये काम फुल टाइम करना पड़ेगा। अगर हमको ये काम फुल टाइम करना है तो हमें फाइनेंशियली वायबल और फाइनेंशियली सक्सेसफुल होना पड़ेगा। और भाई अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो आप चाहते नहीं कि उस जॉब में आप पर्याप्त पैसे कमाएं जिससे कि आप अपनी फैमिली का और अपना ध्यान रख सके। तो भाई जितने कंटेंट क्रिएटर्स हैं यूट्यूब पे वो भी यही चाहते हैं, वो भी चाहते हैं कि वो फाइनेंशियली सक्सेसफुल हो, वो भी चाहते हैं कि वो अपने फैमिली का अच्छी तरह से ध्यान रख सके, अच्छी तरह से देखभाल कर सके। और उसके लिए अगर वो पैसे कमाना चाहते हैं तो ये कोई गलत बात नहीं है, ये कोई शर्मिंदा होने वाली बात नहीं है। हम सारे कंटेंट क्रिएटर्स को फाइनेंशियली सक्सेसफुल होना चाहिए, फाइनेंशियली वायबल होना चाहिए। और इसके लिए हमारे को देखो, कोई बड़ी कॉर्पोरेशन तो आके हमको फंड करेगा नहीं, कोई पॉलिटिकल पार्टी तो आके हमको फंड करेगी नहीं। हमारी फंडिंग कौन है? हमारी फंडिंग आप है, हमारी फंडिंग ऑडियंस है। इसलिए हम कहते हैं कि ऑडियंस को हमको सपोर्ट करना चाहिए। मैं तो खुल्लम खुल्ला बोलता हूँ कि भाई आप आके मेरे को सुपर चैट क्वेश्चंस दो, आप आके हमारे पेट्रन बनो, आप आके हमको व्यूअरशिप की जो स्पॉन्सरशिप रेवेन्यू होती है वो दो। हम तो चाहते हैं कि हम फाइनेंशियली सक्सेसफुल हों ताकि हम इनको कड़ाके की टक्कर दे सके ये लेफ्टिस्ट प्लेटफॉर्म्स को। तो उस वजह से भी आप baba को सपोर्ट कीजिए। तो baba पहले सवाल का जवाब दीजिए।
जी, मैं एक चीज और जोड़ दूं इसमें।
जो रिकी पॉन्टिंग की ऑस्ट्रेलिया की टीम थी उसकी स्पेशल बात क्या थी?
हम्म।
उसकी स्पेशल बात ये थी कि और और वो इतने फियरलेस क्यों खेल पाते थे? क्योंकि पता था कि गिलक्रिस्ट और हेडन आएंगे, खूब मारेंगे, आराम से खेलेंगे, अगर जल्दी आउट हो भी गए तो रिकी पॉन्टिंग आएगा, वो देख लेगा।
हम्म।
अगर वो भी जल्दी आउट हो गया तो डेमियन मार्टिन आएगा, माइकल बेवन आएगा, लेमन आएगा।
हम्म।
इतनी बैटिंग डेप्थ थी माइक और और भी थे जो उनके ऑलराउंडर से हसी था, तो उन वो फियरलेस होकर खेलते थे।
हम्म।
तो आपको सिर्फ इसलिए नहीं कि हम अपना परिवार चला सकें, हम किसी तरीके से कुछ कर सकें, लेकिन फियरलेस होकर कर सकें, उस चीज के लिए आप अगर सपोर्ट करेंगे, इतना सपोर्ट कर देंगे कि बाकी चीजों की आवश्यकता हमें होगी नहीं, बाकी कुछ सोचना नहीं पड़ेगा, तो फिर हम फ्रंट फुट पर खेलेंगे ना।
बिल्कुल।
फिर फिर हम वो ऑस्ट्रेलिया की टीम से बेहतर बनकर दिखाएंगे, फिर हम सहवाग के सहवाग के स्टाइल में खेलेंगे।
बिल्कुल।
तो उस चीज के लिए ठीक है, कम्युनिटी पर डाल देंगे श्याम भाई, उनके पिन कमेंट में डाल देंगे, आप जा, जाइए और अनुदान दीजिए जो जो सशक्त हैं। मैंने बोला कि जो लोग फाइनेंशियली, जो अगर एस्पिरेंट सीरीज देखी होगी तो उसमें बोलते हैं वो आर्थिक स्थिति ठीक ना है हमारी, तो ऐसे ऐसे अगर कोई है तो उनसे निवेदन है कि आप मत कीजिए, क्योंकि आ, आ, हमारे लोगों के पास इतना सामर्थ्य है।
हम्म। <laughs>
लेकिन बाकी लोगों को मैं कहूंगा कि ठीक है, खुलकर आइए सामने। अब हम अगर हम लड़ाई में उतर रहे हैं, घोषणा के साथ उतर रहे हैं, तो खुलकर सामने आइए।
हम्म हम्म।
अब आते हैं प्रश्न पहले पर। आ, तो उसमें ये चीज है कि अभी का जो समय है एक सप्ताह का, और प्रेम पत्र तैयार हो गया है, जल्दी आपके सामने श्याम भाई के माध्यम से वो भी मिलेगा, क्योंकि ये ये आपकी बैटल है, तो इसमें पूरी ट्रांसपेरेंसी रखी जाएगी, एक एक स्टेप आपको बताया जाएगा कि क्या किया जा रहा है, और इन्हीं सब चैनल्स के माध्यम से बताया जाएगा।
बिल्कुल।
तो वो काम जब हो जाएगा और अपनी अपनी तैयारी हमारी पूरी हो जाएगी, फिर दोबारा से जैसा मैंने कहा कि एक बार और तो यूट्यूब पर अवश्य आऊंगा, और उसके साथ ही, ऐसा नहीं कि उसके बाद उसकी प्रतिक्रिया देखूंगा फिर करूंगा, उसके साथ ही पैरेलल प्लेटफॉर्म का जैसे श्याम भाई ने कहा है उसका भी होगा।
हम्म।
और छोटा मुंह बड़ी बात हम अभी नहीं कह सकते, लेकिन आपके लिए ये इतनी सूचना दे दें कि हम सभी यूट्यूबर्स मिलकर कुछ बड़ा सोच रहे हैं, तो उस पर भी अभी पहले नींव रख लें, उसके लिए बहुत मेहनत की आवश्यकता है, बहुत बड़ा एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, तो उसके लिए थोड़ी नींव रख दें, तब आपको सही समय पर उसके विषय में जानकारी देंगे, और उसके लिए आपसे फिर से हम फाइनेंशियल सपोर्ट मांगेंगे, क्योंकि आप हमारी ताकत हैं।
हम्म।
तो लेकिन वो वो अगर हमने किया तो फिर आप सर उठाकर अपनी बात कह सकेंगे कहीं पर भी।
बिल्कुल।
तो वो पैरेलली वो चीज चलेंगी, लेकिन हाँ ये है कि यूट्यूब भी शुरू किया जाएगा बहुत जल्दी, शायद एक सप्ताह में, शायद दस दिन पंद्रह दिन में, और उसके साथ ही बहुत जल्दी ही ऑल्टरनेट प्लेटफॉर्म्स जो एग्जिस्टिंग हैं और आगे की भी उसके लिए उसकी तैयारी भी की जाएगी।
हम्म।